डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 5 का मैथ है, चैप्टर 6 है और एक्सरसाइज 38। तो इस एक्सरसाइज का मैं क्वेश्चन नंबर 10 तक आप लोगों को क्लियर करवा चुका हूँ और आज हम लोग इसमें क्वेश्चन नंबर 11, 12 और इसके आगे करेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 लेते हैं। तो 14 में यहाँ क्या कह रहा है, निधि हैज़ इतना रुपीज़, उसके पास टोटल रुपीज़ इतना है, spend one by two of her money on books. तो इसका उतना पैसा जो है बुक्स पे वन बाई टू खर्च कर देती है एंड इतना of the remaining money on lunch in the school, और जितना बाकी पैसा जो बचता है उसका इतना पार्ट जो है वो लंच के लिए खर्च कर देती है। How much money is left with her, तो अब उसके पास कितने पैसे बचे हुए हैं। तो ये भी बनाना आसान ही है। क्वेश्चन नंबर 14 यहाँ पे लेते हैं, 14, और इसमें निधि के पास टोटल मनी कितना है, 48 रुपीज़ है। तो यहाँ पे टोटल मनी जो है लिख लेते हैं, निधि हैज़ टोटल मनी कितना है, रुपीज़ 48, इसके पास इतना रुपया है। अब वो खर्च कहाँ करती है, बुक में। She spends, she spends on book, books, कई सारी किताब ले लेती है, books equal to one by two. तो टोटल इसका है तो वन बाई टू ऑफ इसका ही हो जाएगा, इसका वन बाई टू पार्ट हो जाएगा ऑफ 48। तो वन बाई टू कितना हो जाएगा इसका, तो one by two into forty eight, तो ये कट गया 24 बार में 24, तो कितना हो गया 24 रुपीज़ जो है वो बुक्स पे समाप्त कर दी। तो उसके पास बचा कितना, सी हैज़ लेफ्ट, तो अब उसके पास कितना बचा, she has left equal to twenty forty eight था उसके पास और उसमें से वो 24 खर्च कर दी, तो अभी भी उसके पास 24 रुपीज़ बचा, ये पैसा उसके पास बचा। अब वो किस में खर्च करती है, now she, she spends, spends on lunch, lunch में ख़त्म करती है, लंच तो कितना ख़त्म करती है, one by three, one by three इतना पार्ट ख़त्म करती है किसका, इसका जो बचा हुआ है उसका ऑफ 24, तो कितना हो गया one by three into twenty four, तो ये कट गया, कितना बार में गया, 8 बार में गया, 8। इसका मतलब है कि रुपीज़ 8 जो है वो लंच में ख़त्म करती है। तो उसके पास बचा क्या, तो उसके पास क्या बच जाएगा, she has left मतलब उसके पास बचा, कितना बचा, उसके पास ट्वेंटी फोर रुपीज़ था, twenty four minus eight rupees जो है वो लंच में समाप्त कर दी, तो अब कितना हो गया, इक्वल टू सिक्सटीन रुपीज़, उसके पास सिक्सटीन रुपीज़ बचा, तो यही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन लेते हैं। A water tank is one by five full, एक वाटर टैंक है इतना भरा हुआ है। After drawing of sixteen litres it is just one by six full, मतलब सिक्सटीन लीटर पानी उसमें से निकाल दिया गया तो फिर वो इतना फुल हो रहा है। What is the capacity of the water tank, तो फिर उस वाटर टैंक में कितनी कैपेसिटी है पानी लेने का, मतलब टोटल कैपेसिटी निकालने के लिए कह रहा है और यहाँ पे कुछ भी अता पता नहीं चल रहा है। तो इसको कैसे निकाला जा सकता है, सबसे पहले यहाँ पे फिफ्टीन क्वेश्चन नंबर लेते हैं और यहाँ पे टोटल कैपेसिटी लिख लेते हैं, टोटल जो कि हमको निकालना है, total capacity, capacity of tank, तो ये तो मालूम नहीं है तो एक्स रख लेते हैं। तो अब इसमें से ये इतना फुल है तो कितना हो गया, it is full, it is full of water, पानी उसमें कितना भरा हुआ है, equal to one by five, तो वन बाय फाइव किसका, टोटल का भरा हुआ है, ऑफ एक्स, एक्स का भरा हुआ है, मतलब वो कितना फुल है, ये one by five into x, तो कितना हो गया, एक्स यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो एक्स बाय फाइव हो गया, इतना भरा हुआ है। अब उसमें से सिक्सटीन लीटर पानी निकाल दिया जा रहा है, after, after drawing of sixteen litre, तो इसमें से जब सिक्सटीन लीटर पानी निकाल दिया गया तो फिर कितना भरा हुआ है, वन बाय सिक्स बतला रहा है, तो one by six of x मतलब पूरा का ऑफ एक्स, तो ये कितना हो गया, one by six into x, तो हो गया वन, यहाँ पे एक्स मल्टीप्लाई होता है एक्स हो जाएगा एक्स बाय सिक्स। अब इतना भरा हुआ है तो इतना पहले था और जब सिक्सटीन लीटर निकाल दिया गया तो इतना हो गया, तो फिर टोटल कैपेसिटी कितना हो गया, क्वेश्चन जैसा कि बतला रहा है, यहाँ पे शॉर्ट में लिख रहे हैं ए बाई क्यू, मतलब क्वेश्चन के अनुसार जैसे कि क्वेश्चन बतला रहा है कि पहले था एक्स बाय फाइव और अब हो गया माइनस एक्स बाय सिक्स, तो इन दोनों में माइनस हुआ तो कितना पानी निकल गया, सिक्सटीन लीटर निकल गया। इसको कैलकुलेट करेंगे तो पता चल जाएगा हमको एक्स का जो वैल्यू आएगा वही टोटल कैपेसिटी ऑफ टैंक होगा। तो यहाँ पे क्या करना होगा, इसको एलसीएम ले लेते हैं, ये एलसीएम हो गया तो थर्टी होगा, थर्टी हो गया, फाइव सिक्स थर्टी, और यहाँ पे सिक्स बार में जाएगा, सिक्स एक्स हो गया, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस हो गया और यहाँ फाइव बार में जाएगा तो फाइव को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव एक्स हो गया और इक्वल टू सिक्सटीन हो गया। तो यहाँ पे यहाँ ले लेते हैं तो वन एक्स मतलब एक्स बच गया, एक्स बाई थर्टी और इक्वल टू सिक्सटीन, तो सिक्सटीन यहाँ नीचे में वन रख लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स ही होगा एक्स, तो इक्वल टू सिक्सटीन को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन थ्री जा उसमें बत्तीस सोलह अड़तालीस फोर्टी एट होता है, तो फोर्टी एट पे एक जीरो लगा देंगे, मतलब टैंक की कैपेसिटी इतना लीटर है और यही 480 लीटर इतना ही आंसर हो जाएगा। ये हो गया कंप्लीट।